तो इसका सॉल्यूशन होगा कि सबसे पहले आपको एक फंक्शन बनाना है यूजिंग फंक्शन कीवर्ड, जो ऑलरेडी हमने प्रीवियस असाइनमेंट के अंदर देखा। उसके बाद उसके पैरामीटर में हमें एक वेरिएबल बनाना है और जिसके अंदर हमें डिफ़ॉल्ट वैल्यू असाइन करनी है। उसके बाद फंक्शन के बॉडी पार्ट में हमें सिंपल इंटरेस्ट फाइंड करने की फॉर्मूला लगानी है और उसके बाद वो फंक्शन को हमें कॉल करना है। तो आइए देखते हैं इसका सॉल्यूशन कैसे होगा। तो यहाँ स्क्रिप्ट में आप देख सकते हो कि हमने एक फंक्शन बनाया है जिसका नाम है इंटरेस्ट और जिसके तीन पैरामीटर है dollar P, dollar R and dollar N. अब इसके अंदर हम डिफ़ॉल्ट वैल्यू दे देते हैं डॉलर एन की टू। उसके बाद हमने सिंपल इंटरेस्ट फाइंड आउट करने का कैलकुलेशन किया है। तो फंक्शन के अंदर हम सबसे पहले वैल्यू देते डॉलर पी की जो है टेन थाउजेंड, डॉलर आर की वैल्यू देते हैं फाइव। यहाँ पे हमें डॉलर एन की वैल्यू नहीं देनी है because कि वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू है और वो है टू। तो आइए देखते हैं अब इसका आउटपुट क्या आएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपको इंटरेस्ट मिल जाएगा वन थाउजेंड, यानी कि अगर आप थर्ड पैरामीटर पास नहीं करते हो तो वो डिफ़ॉल्ट वैल्यू ले लेता है टू। तो इस तरह से आप असाइनमेंट का टास्क सॉल्व कर सकते हो।